हेलो दोस्तों स्वागत हैं आपका हमारे यूट्यूब चैनल सेल्टिक्स में तो आज हमने अपना सामान जो है वो बांध लिया है और सब लोग जो है वो रेडी है और बस गाड़ी आने का इंतजार है सबको और यहां पे हमारे गाड़ी जो है वो आ चुकी है कुछ मेंबर् है रहे हैं हर अर यूर और शनने अपने अपनी सीट जो है वह संभाद लिए दोनों पहले बैट चुके हैं और यहां पे बाकी मेंबर्स जो है वह वी अपनी सीट संभारेंगे ड्राइवर सहब जो है वह गाड़ी का टायर चेंज कर रहे हैं क्योंकि सफर जो है वो हमारा लंबा है तो अब हम फिर अपने सफर के लिए जो है वो निकल पड़े हैं क्योंकि रास्ता लंबा है और यहां पे हमें दोपैल हो चुगी है पहुंचते पहुंचते तो यहां पे अब हम लोग जो है वो लंच करेंग उसके बाद फिर हम आगे का सब्सक्राइब करेंगे तो कुलू जाते हुए हमें रास्ते में बहुत सारी टरनल से होके गुजरना पड़ता है और अभी हम कुलू भी नहीं पहुंचे हैं और साम जो है वो होने को आ गई है तो हमने ओनलाइन ही जो है अपना होटल जो है बुक दोनों भी रेडी हो चुके हैं तो हमारी गाड़ी जो है वो आ चुकी है और हम लोग जो है वो रात को यहीं होटल अधित्या में ही रुके थे तो एतिहासीक सहर मनीकरण के लिए हमारा सफर सुरू हो जाता है तो मनीकरण भारत के हिमाचल प्रदेश के कुलू जिले से करी हिमाचल प्रदेश और अन्य प्रोसी राजियों के सभी प्रमुक सहरों से सड़क से बहुत अच्छी तरह जुड़ा हुआ है तो आएज़ जाने इस सहर से जुड़े कुछ रोचक तक्तियों के बारे में हिमाचल प्रदेश में स्थित मनीकरण सहर अपने धार्मिक एत्या वनी के लिए कहा वहत दूलने पर भी सिब्गनों को मनी नहीं मिली इस बात से खोजित होकर भगवान सिब ने अपना तीसरा नेतर खोल दिया पुछते ही उनके नेत्रों से नैना देवी प्रकड़ हुई इसलिए यह जगा नैना देवी की जननबूनी भी मानी जाती है नै उन्हें जोर से फुकार भरी जिससे इस जगा का गरम जल की धारा फूट पड़ी तभी से इस जगा का नाम मनीकरन पड़ गया मनीकरन में शिख और हिंदू दोनों की आस्था की बज़ा से साल भर सरधालों का अनाचाना जो है वो लगा रहता है तो अभी हम लोग जो है वो पूर्शों और महिलाओं के लिए अलग लग स्ञान खक्स बने हुए हैं तो पानी काफी ज़्यादा गरम होता है इस वज़ा से यहां पे पानी में धिरे धिरे जाने की सला दी जाती है हिमाचल प्रदेश का मनिकरन धार्मिक एक्ता का प्रतीक माना जाता है यहां पर एक और सिब मंदिर है तो दूसरी तरफ गुरु नानक देव जी का एतिहासिक गुरुद्वारा नदी से जुड़े होने के कारण दोनों ही धार्मिस तलों का बाता बरण बहुत ही संदर दि काले पत्थर के बने हुए हैं तो यहां पर सिब लिंग के लिया काले पत्थर के बने हुए है ARE यहां पर सिबलिंग के ऊपर परसाद गारा चड़ाने के बाद जो है मंदिर की परिक्रमा की जाती है तो यहां पर हम सारे लोग जो है वो मंदिर की एक परिक्रमा करेंगे जैसे बाकी सारे लोग कर रहे हैं यहां पर यहां पर आप देख सकते हैं सिब मंदिर के बिल्कुल प पानी की बज़ा से है कहा जाता है कि देवी देवताओं ने स्वर्ग से आकर यहां भगवान सिब की पूजा की थी सन 1905 में यहां तेज भूकम आया उसके बाद यह मंदिर गिरा नहीं सिर्फ एक और हलका सा जुग गया था तब से यह मंदिर हलका जुगा हुआ है भगवान स सिब को समर्पित एक अध्यात्मिक पूजनिय मंदिर हिमालय की तलहरोटी के बीच में स्थित है ऐसा कहा जाता है कि इस मंदिर में भगवान सिब की पूजा करने के लिए देवी देपता जो है वो स्वरक से उतरते हैं और कहा जाता है देवी देपता उन्हें स्वरक से आकर यहां भगवान सिव की पूजा की थी तो मंदिर में दर्सन करने के बाद सारे लोग वो मंदिर से बाहर आ चुके हैं और अभी सारे लोग जहांपे गरम पानी का एक कुंड सा है उसकी तरफ जा रहे हैं और यहां पे जो हैं दर्सन के लिए आये प्रेटकों को यहां स्पेध कपड़ों की पोटलियों में चाबल धागे के साथ बांद कर बेचे जाते हैं और कुछ लोग जो हैं वो अपने घर से भी पोटली बना के लेके आते हैं माननेता यह है कि नब बिवाहिक जोड़े इकठे धागा पकड़कर चाबल उबालते हैं तो उन्हें सुखत बिवाहिक जिवन का आसिरबाद मिलता है तो यहाँ पे काफी सारे लोग जो हैं वो इस कुंड में जो साथ में पोटल आए हैं जो यहाँ उन्होंने यहाँ पे ख्रीबी है उसके धागे के माधियम से यहाँ उसको उबालते हैं और परसाद के रूप में जो हैं वो उसे अपने अपने घर लेके जाते हैं मनिकर्ण में यह जगा एक त्राकरतिक भूग विज्यानिक चमतकार है जो गरम उबलते पानी से भरा हुआ है जो यूरेनियम और रेडियो धार्मिक पदार्थों से भरपूर है कहा जाता है कि इन गरम पानी के ज़र्णों में यूरेनियम सल्फर और कई अन्या ततब होते हैं जो बीमारियों को काफी हद तक ठीक करने में मदद करते हैं ऐसी मानेता है कि इस कुंड में डुपकी लगाने से इनसान के अंदर का क्रोध और बुराई खतम हो जाती है मनी करन साहिम में जो लंगर त्यार होता है वो इसी गरम कुंड में जो है वो पकाया जाता है और यहां के उबले पानी में पके भोजन को खाने से मनुश्य बैकुंड धाम को जाता है तो मंदिर से बाहर निकलते ही आपको काफी सारी दुकाने जो है वो दिख जाएंगी जहां से आप परसाद बगेरा जो है वो खरीद सकते हैं तो हम भी यहां अपने लिए परसाद बगेरा जो है वो खरीदेंगे और फिर हम चलेंगे आगे मार्किट की तरफ यहाँ पर सारबर सरदालू का आना जाना जो है वो लगा रहता है इसलिए हमेशा आपको यहाँ पर जो है तो काफी संख्या में सरदालू देखने को मिलेंगे तो गरम पानी के कुंड और एक राजसी हिंदू मंदिर और गुरुद्वारे के पास एक हलचल भरा बजात और भिभिन सस्ते आवास बिकल्पों के साथ यह चोटे से स्वरग में आँखों को लुबा देने बाली बहुत सी चीजें उपलब्ध है पारबती नदी के किनारे घाटी में बसा ये गुरुद्वारा सिखों का धार्मिक स्थल है माना जाता है कि इस गुरुद्वारे में गुरु नानक देव जी अपने पांच सिश्यों के साथ आये थे गुरुद्वारा मनिकरन साहिब गुरु नानक देव जी की यात्रा की स्मृति में बनाया गया था इस गुर्द्वारे का जिकर ग्यानी ग्यान सिंग ने बार में गुरु खालसा में भी किया है इसे सिखों के लिए एक महतवपूर्ण पुज़स्थन के रूप में माना जाता है इस गुर्द्वारे में सिख ही नहीं बलकि बड़ी संखे में हिंदू भी पहुंचते हैं तो यहाँ पे अब मार्किट जो है वो खतम हो जाती है और आगे हम देखेंगे भगवान राम चंदर जी का मंदिर मनीकरण में इस मंदिर का धार्मिक और एध्यासिक दोनों ही महत्व हैं सतरवी सदी में पीरामीड नुमा अकार के इस मंदिर की बास्टुकला हिमाचल की खासित है इसमें भग्तों के धरने के लिए तीन बड़े होल और चालिस कमरे है मुख्य मंदिर की बेदी में भगवान राम और देवी सीता की मूर्तियं स्थापित है इसका निर्मान कुलू के राजा राजा जगत सिंग ने करवाया था जो सवय इन मूर्तियों को अयोधिया से कुलू लाए थे मंदिर में जाने का सबसे अच्छा समय दहसहरा और राम नम्मी का माना जाता है खुबसूर्थ बाजियों के बीच बसा मनिकरन किसी चम्चकारी तीर्थ स्थल से कम नहीं है इस गुर्द्वारे के दर्सन के लिए देश ही नहीं बलकि देश से भी लोग आते हैं तो आज की बीडियो दोस्तों यहीं कतम करते हैं और आपको हमारी बीडियो जो है वो कैसी लगी है और जो हमने आपको जानकारी दी है वो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं अगर हमने कुछ कलत बोला हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं हम उस चीज़ को ठीक करने की पोसिस करेंगे यहाँ पे इस ब्रिज पे जाद देर खड़े रहने की या फोटो बेरगा खिचवाने की मना ही है जाद देर आप इस ब्रिज पे नहीं खड़े हो सकते हैं यहां पर चैताबनी भी लिखी हुई है तो हम जो है वो जल्दी से यह बिल्स पार्क करने के बाद सिदा जाएंगे पार्किंग की तरफ चहां पर हमारी गाड़ी खड़ी है और हम बहां से सिदा पहुंचेंगे अपने घर अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो पालक के लिए जैसीर राम जै महादेब जै मानी करन आप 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 राम जैसीर भीडियो एफल सिदा बाद से नहा हमारी तरपसज।